हेलो फ्रेंड्स वेल्कम आं सैनी एजुकेशन चैनल तो फ्रेंड्स प्रिविएस वीडियो में आमने डिस्कस किया था यू टेक्टिक मिक्षर और रिलेटिविट्टी तो इसका लिंक आपको निचे दिस्क्रिप्शन बॉक में मिल जाएगा आण इस वीडियो इसकाषब अबाओ तो इम्पोर्ति पोइंस अपरेंड प्रिप्शन बबॉक्ति तो चलिए गए शुरु करते हैं आज का टॉपिक कुछ नहीं है ट्रिपल पॉंट का है एक ऐसा तमपरिचर और एक ऐसा प्रेसर जिसपर हमारा कोई सॉस्टेन seperti अकोज दो यह हमारा सॉस्टेन स्क्राइब घुन कोई हमारा सॉस्टेन से हमें फमस्टेम ऐते हैं ट्रिपल फॉंट यह लए ट्रिपल पॉयंट और नहींदि C celsius temperature and 4.58 mmHg of pressure तो अगर water के हम triple point की बात करें तो water का जो triple point होता है तो water के लिए 0.01 degree celsius temperature होना चाहिए और इतना atmospheric pressure atmospheric नहीं mmHg mercury pressure होना चाहिए ठीक है तो इस temperature और pressure पर जो water है वो water तीनों form में exist करेगा जैसे solid form में भी होगा water और ice के form में भी दिखेगा आपको और gaseous form में उसकी vapor उठती हो भी दिखाई पड़ेगी और liquid form में भी water होगा तो यह जो temperature और pressure है यह कहाँ water के लिए triple point है ठीक है तो आपको इस diagram में दिख रहा होगा कहाँ पर जो water है वो तीनों form में exist कर रहा है देखे आइस form में भी water रहे नीचे liquid form में water रहे और कुछ-कुछ vapor form में भी उठ रहा है तो यह बहुत ही simple सा concept है triple point क्या है एक ऐसा temperature और pressure जहाँ पर हमारा solid या जो हमारा substance है वो तीनों solid liquid gas तीनों form में exist करें तो वह हमारा क्या है triple point of that substance नेक्स्ट पॉइंट को हम डिस्टस करते हैं तो नेक्स्ट है हमारा critical point इसकी भी definition देखिए the temperature and pressure at which the liquid and gaseous phases of a pure substance become unstable and fluctuate locally within the substance is called critical point तो critical point क्या है एक ऐसा temperature और pressure जिस पर हमारे जो substance है उसका liquid phase और gaseous phase दोनों क्या हों एक दूसरे में fluctuate होने लगें और unstable हो जाएं तो उस temperature और pressure को हम क्या बोलते हैं critical point इन अधर language अगर हम समझें तो दगिए critical point is the end point of the phase equilibrium curve अभी मैं नीचे आपको phase solubility diagram दिखाऊंगा तो वहाँ पर आपको दिखाए पड़ेगा तो critical point is the end point of the phase equilibrium curve between liquid and gas तो ये क्या है critical points से ही liquid और gas के बीच का equilibrium जो होता है वो stop हो जाता है खतम हो जाता है ठीक है तो ये जो है liquid और gas के बीच में जो equilibrium चल रहा है उसका end point है अगर हम इसको phase solubility diagram में देखें तो ठीक है आगे लिखावब beyond this phase they are indistinguishable and form a supercritical fluid तो critical points से उपर जो हमारा temperature या pressure होता है तो जो हमारा substance है वो उसकी जो solid उसकी जो liquid phase और gaseous phase है उसमें हम differentiate नहीं कर सकते हों indistinguishable हो जाता है और एक supercritical fluid का formation होता है ठीक है तो अभी मैं इसको नीचे phase equilibrium को में दिखाऊंगा आपको उसके बाद देखिए क्या लिखा हुआ है example में देखिए the critical point of water is 374 degrees Celsius temperature and 218m pressure at this point it becomes opaque तो अगर हम water की बात करें तो इतने temperature पर और इतने atmospheric pressure पर जो हमारा water है वो opaque हो जाता है opaque का मतलब क्या होता है आपार दरसी water basically क्या होता है water basically transparent होता हम आपार देख सकते हैं but इस critical point पर यानि इतने temperature इतने pressure पर अगर हम water पर इतना temperature पर अपलाई कर दें तो water क्या हो जाएगा opaque हो जाएगा means उसका जो liquid phase water का और जो gases phase वो दोनों आपस में fluctuate करना इस start कर देंगी उसमें मतलब fluctuation का मतलब होता है उतार चड़ा होना ठीक है तो unstable हो जाएगा और हमारा एक super critical fluid का formation हो जाएगा यह आप देखिए phase equilibrium कर हो है liquid और gas के बीच में तो यहाँ पर देख रहे हैं इस axis पर क्या हमारा temperature है और इधर axis पर क्या हमारा pressure है ठीक है और इधर इतने में यह क्या है liquid phase है तो इस point पर यह point जो है liquid में भी है solid में भी है और vapor में भी है और इस point पर जो हमारा कोई substance है मान लिजए सपोज यह water के लिए हम बात करें तो यहाँ पर जो temperature है water यह जो TP लिखा हुए याणि जो temperature है यह triple point का temperature और यहाँ पर TP जो है यह pressure का है याणि triple point जो है यह जो pressure है triple point का pressure और यह जो temperature है वो triple point का temperature है तो यहाँ पर यह जो point आप देख रहा है यह triple point है किसी भी substance का triple point हो सकता है और उसके आगे आप जो यह दूसरा point देख रहा है यह critical point है critical point इस पॉइंट पर जो temperature होगा वो critical temperature होगा CR लिखा हुआ है ठीक है suffix में और यहां पर इस critical point पर जो pressure होगा वो critical pressure होगा ठीक है यही से यह जो liquid और vapor के बीच की यह जो phase चल लई है यही से क्या हो जाता इस stop हो जाता इसके बाद liquid और gaseous phase होगा है अपस में fluctuation start हो जाता और एक super critical fluid का formation हो जाता है ठीक है तो यह triple point के इसको में एक और language हम बोल सकते है the point at which critical temperature and critical pressure unite ठीक है तो देखो यह क्या है critical point के critical point basically is the point at which critical temperature and critical pressure unite ठीक है जहाँ पर critical temperature and critical pressure मिलते है वही क्या है critical point है ठीक है नेस्ट हम पॉइंट देखते हैं इसको तो आज़े यहां पर हम जो है critical temperature और critical pressure को define कर लाते हैं देखे critical temperature में क्या लिखा हुआ है critical temperature is the temperature above which a gas cannot be liquefied no matter how much pressure you apply तो critical temperature क्या है कि ऐसा temperature जिसके उपर अगर critical temperature से ज्यादा temperature पर अगर कोई gas है तो उसको हम liquefied नहीं कर सकते हैं वो matter नहीं करता है कि हम कितना भी pressure apply करें कितना भी हम pressure apply करें उस gas को हम liquefied नहीं कर सकते हैं कि वो एक fluid form में exist करेगा तो critical temperature क्या है एक ऐसा temperature है जिसके उपर अगर कोई gas है critical temperature से उपर अगर कोई gas है तो उसको हम liquefied नहीं कर सकते हैं ठीक है यहाँ अब फिर से एक बाफ phase cellulability diagram में देखिए यह जो critical temperature इसके उपर अगर कोई gas है तो उसको हम liquefied नहीं कर सकते हैं उसको हम compress कर ही नहीं सकते हैं चाहे जितना pressure लगा है ठीक है तो यह हो गई basically critical temperature की definition यह जो critical temperature है यहाँ पर ठीक है और next जो है critical pressure यहाँ पर देखिए critical pressure is the pressure required to liquefy a gas at a critical temperature critical pressure क्या है एक ऐसा pressure जो required होता है किस लिए gas को liquefied करने के लिए कहाँ पर gas होने चीए at critical temperature critical temperature पर जो gas है उसको liquefied करने के लिए जो हमें pressure लगाना है वो हमारा critical pressure ठीक है दोनों point को आप ध्यान से समझे critical temperature क्या है critical temperature पर जो gas होगी उसको तो हम liquefied कर सकते हैं लेकिन critical temperature से उपर above जो gas होगी उसको हम liquefied नहीं कर सकते हैं ठीक है सेम यहीं पर यहाँ पर देखिए critical pressure is the pressure required to liquefy a gas at critical temperature जो critical temperature पर gas है उसको liquefied करने के लिए जो pressure चाहिए वो है critical pressure clear हुआ next point देखिए क्या लिगव है the point at which critical temperature and critical pressure unite is the critical point of the substance यह मैंने अभी पीछ आपको बताया था कि अज़ा point जहां पर critical temperature और critical pressure दोनों मिलते हैं वो क्या होता है हमारा critical point होता है उस substance का जिस substance का critical temperature और pressure एक दूसरे से मिलते हैं जिस point पर वो point उस substance का critical point होता है next point देखिए at the critical point or beyond it the gas and liquid phases cannot be differentiated तो critical point पर या critical point से उपर ठीक है किसी भी substance की हम gas और liquid phase को differentiate नहीं कर सकते हैं ठीक है तो यह हमारा basic सा concept हो गया critical point का और critical triple point का तो यह friends आप लोग अच्छे से learn कर लिए क्योंकि यह जो है exam के point of this और काफी important है और यहाँ से friends आप screenshot ले करके notes बना सकते हैं ठीक है और अगर friends वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को like करें हमाई channel को subscribe करें हमें support करें और हम आपके लिए ऐसी ही वीडियो लाते रहेंगे okay friends thanks for watching